तो फाइनली आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फैंस एपिसोड 9 के बारे में, जहां पे मैं आप लोग के काफी सारे क्वेश्चंस के आंसर दूंगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोगों ने इस सीरीज के बाकी पार्ट नहीं देखे तो आप लोग इस वीडियो के एंड होने के बाद वो सारे पार्ट्स भी देख लेना। वहां पे मैंने आप लोग के काफी सारे क्वेश्चंस को क्लियर किया था। उन सारे पार्ट्स का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन या फिर आई बटन पे मिल जाएगा। इस वीडियो के एंड होने के बाद आप लोग उन पार्ट्स को भी इंजॉय कर सकते हो। और आज की इस वीडियो के लिए मैंने आप लोगों की काफी सारे क्वेश्चंस को पिक कर लिया जो कि काफी ज्यादा अमेजिंग थे, जिनके आंसर आप लोग को इस वीडियो में मिलने वाले हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने की, ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। बात करते हैं वीडियो के लाइक एम के बारे में, जो कि है 700 लाइक एंड 50 कमेंट। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस स्मॉल से टारगेट को इजिली कंप्लीट करा दोगे। तो चलिए अब बढ़ते हैं हमारी वीडियो की तरफ। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि कौन सी omnitrix बेस्ट है। तो यहाँ पे मैं न्यू omnitrix को पिक करना चाहूंगा क्योंकि वो बेन की अब तक की सबसे परफेक्ट omnitrix है। इसके बाद कौन सा विलन बेस्ट है, तो यहाँ पे विलगैक्स का नाम मैं चूज करना चाहूंगा क्योंकि Ben 10 सीरीज का सबसे मेन विलन विलगैक्स को ही माना जाता है। इसके बाद कौन सा एलियन सबसे बेस्ट है, तो यहाँ पे मैं एलियन एक्स को पिक करना चाहूंगा क्योंकि एलियन एक्स बेन का अब तक का सबसे पावरफुल एलियन है। इसके बाद हमारे पास क्वेश्चन है कि बेन ने कभी एनराइट को क्यों स्कैन नहीं किया। तो यहाँ पे गाइस इसका ऑफिशियल आंसर तो कोई भी नहीं दिया गया, लेकिन एनराइट एक काफी प्योर एनर्जी है जिसको स्कैन करना omnitrix के लिए काफी ज्यादा मुश्किल काम है। लेकिन काफी सारी फैंस थ्योरी के हिसाब से ये माना जाता है कि omnitrix में पहले से एनराइट का डीएनए एग्जिस्ट करता है, जिस वजह से कभी भी ग्वेन जब एनराइट में ट्रांसफॉर्म होती है या ग्रैंडमा वडोना omnitrix के सामने आई थी तो omnitrix ने उनके डीएनए को स्कैन नहीं किया था क्योंकि omnitrix में एनराइट पहले से मौजूद है। हालांकि इसका कोई भी ऑफिशियल आंसर नहीं दिया गया। हो सकता है कि फ्यूचर में हमें इस चीज का आंसर मिल जाए, लेकिन आप लोग इस पे अपना ओपिनियन कमेंट करके मुझे बता देना कि आपको क्या लगता है, क्या omnitrix में पहले से एनराइट एग्जिस्ट करती है या फिर नहीं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Ben 23 की जो omnitrix है वो रिकैलिब्रेट क्यों नहीं होती। आप लोग को बता दूं कि Ben 23 हमें कुछ ही एपिसोड्स में देखने को मिला है और हमारा जो प्राइम टाइमलाइन का बेन है उसकी omnitrix Ben 10 alien force में जाके रिकैलिब्रेट हुई थी, यानी कि उस टाइम तक बेन काफी बड़ा हो चुका था। तो हो सकता है कि Ben 23 जब बड़ा होगा उस टाइम पे उसकी भी omnitrix रिकैलिब्रेट हो जाएगी। हमारा अगला क्वेश्चन है कि जब स्टार्टिंग में बेन को omnitrix मिली थी तो omnitrix डायरेक्ट सीधा जाते जाते बेन के पास आ गई थी। क्या वो Ben 10 सीरीज में नो वॉच बेन का रेफरेंस था? क्योंकि Ben 10 ओमनिवर्स में हमें ऐसा ही देखने को मिला था कि नो वॉच बेन ही वो रीजन था जिस वजह से बेन को omnitrix मिल पाई थी। लेकिन गाइस Ben 10 क्लासिक में हमें ये चीज एक्सप्लेन की गई थी कि omnitrix उस टाइम पे बेन के पास एकदम से इसलिए आई थी क्योंकि उसने बेन के डीएनए को स्कैन कर लिया था और उसके बाद वो उसके पास आ गई थी क्योंकि बेन का डीएनए ग्रैंडपा मैक्स के साथ काफी ज्यादा मिलता जुलता था। लेकिन Ben 10 ओमनिवर्स में इसको काफी ज्यादा चेंज कर दिया गया और हमें दिखाया गया कि नो वॉच बेन ने फ्यूचर से आके Ben 10 क्लासिक वाले बेन को omnitrix दिलाई थी। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या रिकैलिब्रेट omnitrix दोबारा से रिकैलिब्रेट होकर ultimatrix बन सकती है, यानी कि जो Ben 10 एलियन फोर्स में हमें रिकैलिब्रेटेड omnitrix देखने को मिली थी, क्या वो दोबारा रिकैलिब्रेट होकर ultimatrix बन सकती है? तो हमें जो रिकैलिब्रेटेड omnitrix देखने को मिली थी वो कभी भी ultimatrix नहीं बन सकती। हालांकि अगर चाहे तो एजमत ऐसा कर सकता है, लेकिन खुद से रिकैलिब्रेटेड omnitrix द्वारा रिकैलिब्रेट होके ultimatrix कभी भी नहीं बन सकती। इसके बाद हमारे पास क्वेश्चन है कि कभी बेन ने अल्टीमेट गुप या फिर अल्टीमेट फोरआर्म्स का यूज क्यों नहीं किया? तो आप लोग को बता दूं कि बेन को कभी जरूरत ही नहीं पड़ी कि इन एलियंस का वो अल्टीमेट ट्रांसफॉर्मेशन भी यूज करे, क्योंकि बेन उस टाइम पे किसी भी एलियन को अल्टीमेट एलियन बनाता था जब बेन को लगता था कि वो बैटल को नॉर्मल एलियन की मदद से नहीं जीत पाएगा, इसलिए उसे अल्टीमेट एलियन में ट्रांसफॉर्म होना पड़ेगा। लेकिन Ben 10 सीरीज में ऐसे काफी सारे एलियंस हैं जिनको कभी भी बेन को जरूरत ही नहीं पड़ी कि वो उनको अल्टीमेट एलियंस में ट्रांसफॉर्म करे। इसके बाद हमारे पास क्वेश्चन है कि बेन एलियन में ट्रांसफॉर्म होने के बाद उनके नेम्स क्यों लेता है? तो यहाँ पे Ben 10 की सीरीज में हमें ये Ben 10 के क्रिएटर्स की तरफ से इसलिए दिखाया गया था ताकि हम Ben 10 की सीरीज में बेन के जितने भी एलियंस हमें देखने को मिले उन सब एलियंस के नाम को हम याद रखें। और हमें काफी बार Ben 10 की सीरीज में ये चीज देखने को मिली है कि बेन ट्रांसफॉर्म होने के बाद कई बार एलियंस के नेम को नहीं पुकारता था। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Ben 10 एलियन फोर्स और Ben 10 अल्टीमेट एलियंस के जो एपिसोड है वो ज्यादातर हमें रात वाले ही देखने को मिलते थे, लेकिन Ben 10 क्लासिक और Ben 10 ओमनिवर्स के एपिसोड हमें ज्यादातर दिन के ही देखने को मिलते थे। तो ऐसा इसलिए होता था कि Ben 10 एलियन फोर्स में जब बेन ने दोबारा से omnitrix को पहना था और केविन के साथ और ग्वेन के साथ उसने अपनी टीम बनाई थी, तो रात के टाइम पे ही काफी सारे मिशंस पे जाते थे, क्योंकि उनको मॉर्निंग में स्कूल भी जाना होता था और उनको स्टडी भी करनी होती थी। ये चीज हमें Ben 10 एलियन फोर्स में क्लियरली एक्सप्लेन की गई है और ऐसे ही हमें Ben 10 अल्टीमेट एलियंस में भी देखने को मिला था। वहीं पे Ben 10 क्लासिक में हमें ज्यादातर दिन के एपिसोड इसलिए देखने को मिलते थे क्योंकि उस टाइम पे बेन समर की छुट्टियों पे था और वो अपने समर को एंजॉय कर रहा था। वहीं पे Ben 10 ओमनिवर्स में तो बेन की सच्चाई के बारे में सबको पता था और Ben 10 नॉर्मली अपनी स्टडी को छोड़ के अलग से मिशंस पे जाता रहता था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Ben 10 ओमनिवर्स में बेन ने क्रोमास्टोन और जेटरे का यूज क्यों नहीं किया, यानी कि उनमें क्यों ट्रांसफॉर्म नहीं हुआ? तो आपको बता दूं कि Ben 10 ओमनिवर्स में बेन कई बार क्रोमास्टोन की बॉडी में ट्रांसफॉर्म हो चुका है और उसकी पावर्स का यूज करके उसने कई ओपोनेंट को हराया भी था। यहाँ तक कि Ben 10 ओमनिवर्स के लास्ट एपिसोड में भी उसने क्रोमास्टोन का यूज किया था, लेकिन बेन ने कभी भी जेटरे का यूज Ben 10 ओमनिवर्स में नहीं किया। और Ben 10 ओमनिवर्स में बेन ने जेटरे का यूज क्यों नहीं किया, इस पे मैंने अलग से एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग वो वीडियो देख लेना, वो काफी ज्यादा औसम है। इसके बाद हमारे पास क्वेश्चन है कि क्या होता अगर विलगैक्स को omnitrix मिल जाती। तो ये Ben 10 सीरीज में हमें काफी बार देखने को मिला है कि विलगैक्स ने omnitrix को कई बार हासिल कर लिया था और मुझे लगता है कि इस क्वेश्चन का आंसर देने की मुझे बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि आप लोगों ने तो Ben 10 सीरीज में ये चीज देख ही ली होगी कि आखिर विलगैक्स को omnitrix मिलने के बाद विलगैक्स क्या करता। इसके बाद हमारे पास क्वेश्चन है कि आखिर केविन को एलिनेक्स और वेविक की पावर क्यों नहीं मिली। तो इस टॉपिक पे भी मैंने अलग से एक वीडियो बनाई हुई है, अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी तो जाके देख लेना, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वो वीडियो काफी ज्यादा औसम थी और मैंने इस टॉपिक को अच्छे से उस वीडियो में क्लियर किया है। इसके बाद हम बात करते हैं आज के हमारे लास्ट क्वेश्चन के बारे में कि Ben 10 की न्यू सीरीज में हमें Albedo टेन थाउज़ेंड देखने को मिलेगा या फिर नहीं। देखो गाइस, Ben 10 यूनिवर्स में Albedo काफी इंपॉर्टेंट करेक्टर है और हो सकता है कि Ben 10 की न्यू सीरीज में हमें Albedo टेन थाउज़ेंड भी देखने को मिल सकता है। मैं यहाँ पे आप लोग के ओपिनियन को जानना चाहता हूँ कि आपको क्या लगता है Ben 10 की न्यू सीरीज में हमें Albedo टेन थाउज़ेंड देखने को मिल सकता है या फिर नहीं। नीचे कमेंट करके अपना ओपिनियन देना बिल्कुल मत भूलना। तो ये थे आज की हमारी क्यू एंड ए वीडियो के क्वेश्चन। अगर आप लोग का क्वेश्चन इस वीडियो में पिक नहीं हुआ तो आप लोग नीचे कमेंट करके मुझे बता देना, मैं नेक्स्ट वीडियो के लिए यहीं से क्वेश्चंस को पिक करने वाला हूं। तो आपके माइंड में सुपर हीरो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप लोग नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हो, मैं उसे नेक्स्ट वीडियो में क्लियर कर दूंगा। तो आज की हमारी ये वाली वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो चलिए मैं मिलूंगा आपसे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग पहले अपलोड की गई सारी वीडियोस देख लेना, वो काफी ज्यादा औसम है, एक बार चेकआउट जरूर करना।